हेलो प्यारे बच्चों और डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आज की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में मैं आपको English ट्रांसलेशन और रीडिंग, इस इस काम के जरिए आपका English ट्रांसलेशन और रीडिंग दोनों हो जाएगा, ठीक है। तो आपको ध्यान से इस वीडियो को देखना है और समझना है। जहाँ पे आपको नहीं समझ में आएगा वहाँ पे आप ज़रूर मुझे कमेंट्स में पूछ सकते हैं और मैं उसका रिप्लाई करूँगा। जैसे देखिए यहाँ पे आपको ट्रांसलेशन में The Horse के बारे में समझाऊँगा मैं। यहाँ पे आपका दिया हुआ है the horse is a four footed animal. Horse, horse मतलब क्या होता है? घोड़ा। हॉर्स का मतलब घोड़ा होता है, यानी घोड़ा जो होता है वो चार पैरों वाला एनिमल है। ही हैज़ नो हॉर्न्स, उसे उसका कोई सींग नहीं होता है। His neck is long which is covered with, covered यानी पिछले वाला जो वीडियो है द डॉग, उसमें मैंने बताया था कवर्ड का मतलब क्या होता है। ये पास्ट फॉर्म में लिखा हुआ है, कवर इसका मेन फॉर्म होता है, covered with long hair. His neck is, उसका जो गर्दन होता है, long which is cover with long hair, उसका जो गर्द, उसका मतलब घोड़ा का जो गर्दन होती है ना, वो गर्दन लंबी होती है, जो लंबे लंबे बालों से क्या होता है, ढका हुआ होता है। He has two eyes, two ears and a long hairy tail. यहाँ पे इसका मतलब क्या है, उसके दो आँख होते हैं, दो कान होते हैं और एक लंबे बालों वाली पूंछ होती है। नेक्स्ट आगे देखिए क्या लिखा है, his eyes are large and ears are erect. His eyes are large, उसकी जो आंखें होती है वो बड़ी होती है और ईयर्स, कान जो होते हैं वो खड़े होते हैं। His body is very strong, इसके यानी हिज यानी उसका जो शरीर होता है वो बहुत मज-, मजबूत होता है। His skin is smooth, smooth मतलब पिछले वाले डॉग वाले जो वीडियो था उसमें मैंने स्मूथ मतलब क्या बताया था, चिकना। His skin is smooth and bright, इसका जो चम-, चमड़ा जो होता है ना, उसका स्किन चमड़ी, वो क्या होता है, चिकना और ब्राइट होता है। चिकना, स्मूथ और ब्राइट होता है। ब्राइट मतलब चमकीला, चमकने वाला। His hoofs are not divided, उसके जो पैर के जो खुर होते हैं ना वो विभाजित नहीं होती है। हॉर्सेस आर, हॉर्सेस आर, एक मिनट थोड़ा टेढ़ा लग रहा है, हाँ अब ठीक है। Horses are different size and colours, यानी क्या है हॉर्सेस, यानी देखिए हॉर्स से हॉर्सेस यानी प्लूरल फॉर्म में यूज हो रहा है। हॉर्सेस का मतलब क्या होता है, हॉर्सेस एक से ज़्यादा घोड़ा, यानी घोड़े का, घोड़े क्या होता है, Are of different size and colours, घोड़े विभिन्न हाइट यानी ऊंचाइयों वाले और रंगों के होते हैं। दे आर फाउंड, वे पाए जाते हैं। क्या? घोड़े। किसके बारे में बोल रहे हैं यहाँ पे? घोड़े के बारे में। दे आर फाउंड एवरीवेयर, वे पाए जाते हैं हर जगह, इन द वर्ल्ड यानी दुनिया में हर जगह वो पाए जाते हैं। They eat grass, husk and grain. They का मतलब वे लोग, ईट ग्रास, ईट मतलब खाना, बट यहाँ पे प्रेजेंट टेंस में कहा जा रहा है इसलिए दे ईट ग्रास, वे घास खाते हैं। हस्क मतलब भूसा होता है एंड ग्रेन मतलब अनाज होता है। यानी क्या हो गया इस सेंटेंस का मतलब, वे घास खाते हैं, भूसा खाते हैं और अनाज खाते हैं। ठीक है, आगे देखिए, The horse is a very useful animal. इसका मतलब क्या होता है, घोड़ा बहुत यूजफुल मतलब उपयोगी होता है। घोड़ा बहुत क्या है, घोड़ा बहुत उपयोगी जानवर होता है या है। He is used all over the world, यानी पूरी दुनिया में, ही इज़ यूज्ड पूरी दुनिया में इसका इस्तेमाल, फॉर यू ही यूज्ड पूरी दुनिया में, मेनी काइंड्स ऑफ वर्क यानी पूरी दुनिया में इसका इस्तेमाल अनेक कामों में किया जाता है। चलिए चलिए आगे देखिए, ही इज कहाँ गया, He draws the cart and heavy load. आगे सेंटेंस का देखते हैं, He draws the cart, draws मतलब क्या होता है, खींचना होता है, और कार्ट मतलब C A R T, cart मतलब गाड़ी होता है, एंड हेवी लोड, लोड मतलब हेवी मतलब जानते हैं भारी होता है, लोड मतलब वजन होता है, ओके, वो लोड। देखिए क्या लिखा है, He draws the cart and heavy load, यानी क्या होता है, वह गाड़ी खींचता है और क्या करता है, भारी बोझा ढोता है। In Europe, in Europe, in मतलब में, यूरोप में, ही प्लग्स द फार्म्स। देखिए प्लग मतलब क्या होता है, प्लग मतलब होता है खेत जोतना, फार्म मतलब खेत, प्लग मतलब जोतना होता है। ही प्लग्स द फार्म यानी यूरोप में घोड़े से क्या करवाया जाता है, खेत को जोतवाया जाता है। He is very loyal, loyal मतलब होता है वफादार, okay, he is very loyal, वह बहुत वफादार होता है। Sometimes he saves the life of his master, life of his master, इसका मतलब देखिए समटाइम्स यानी कभी-कभी वह अपने मालिक की जान को बचाता है। आगे देखते हैं, इन एंशिएंट टाइम यानी प्राचीन समय में, इन एंशिएंट टाइम मतलब प्राचीन समय में horses were also used in battles. हाँ, ये अगर प्रा, प्राचीन इतिहास पढ़िएगा तो एंशिएंट हिस्ट्री में आपको पढ़ने को मिलता है कि घोड़े द्वारा जो राजा महाराजा या उसके जो सैनिक हुआ करते थे ना, वो अपने सैनिकों, सैनिक कैसे घुड़सवार यानी घोड़े पर बैठकर वो अपने युद्ध भूमि में जाया करते थे। तो उसी तरह से यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है, कहाँ चला जाता है ये लाइन है, समटाइम ये तो हो गया। हाँ, इन एंशिएंट टाइम यानी प्राचीन समय में horses were also used in battles, यानी घोड़े का, घोड़ों का क्या किया जाता था, घोड़ों को युद्ध भूमि में, प्राचीन काल में घोड़े घोड़ों घोड़े द्वारा युद्ध भूमि में उसका इस्तेमाल किया जाता था। नेक्स्ट लाइन देखते हैं। उसके बाद है kings used to keep horses in their army. राजा क्या करते थे, राजा लोग घोड़ों को अपनी सेना में रखते थे, क्योंकि एक्चुअल एक्चुअल में देखा जाए तो घोड़े द्वारा मेन यूज सेना में किया जाता था ना। Those days their role in those days those days their role in battles was very important. उन दिनों, दोज डेज मतलब हो गया उन दिनों, their role in battles was very important, उन दिनों युद्ध में उनकी भूमिका बहुत महत्वपूर्ण हुआ करती थी। They are also used in circus, they यानी उन्हें सर्कस में भी इस्तेमाल किया जाता था। They can run very fast, they can यानी वे बहुत तेज़ दौड़ सकते हैं। They can यानी वे सकते हैं, रन वेरी फास्ट बहुत तेज़ी से दौड़ सकते हैं। नेक्स्ट लाइन देखिए, The horse is famous for his strength. घोड़ा देखिए, घोड़ा घोड़ा एक ऐसा जानवर है ना, उस वो अपनी शक्ति के लिए जाना जाता है। तो यहाँ पे वही लिखा है, the horse is famous for his strength, यानी इसका मतलब क्या है, घोड़ा अपने सामर्थ्य, strength, obedience and faithfulness, okay, तो यानी सामर्थ्य, ताकत, ओबीडियंस मतलब आज्ञाकारी, एंड फेथफुलनेस मतलब विश्वसनीयता, यानी विश्वास करने वाला जो होते हैं उस उसे कहा जाता है। तो क्या मीनिंग हो गया इसका, the horse is famous for his, यानी घोड़ा अपने स्ट्रेंथ यानी ताकत के लिए, ओबीडियंस आज्ञाकारी के लिए और विश्वास करने योग्य के लिए प्रसिद्ध है। His loyalty of his master is praiseworthy, praiseworthy यानी क्या हो गया, हिज लॉयल्टी यानी किसकी, घोड़े की, घोड़े की जो लॉयल्टी है, वफादारी है, घोड़े की जो वफादारी है to his master is praiseworthy, घोड़े की जो वफादारी है अपने मालिक के प्रति वो काफ़ी क्या है, प्रेजवर्थी का मतलब होता है प्रशंसा के योग्य, प्रशंसनीय, प्रशंसनीय होते हैं ना। तो घोड़े के जो प्रश्न घोड़े की जो आ, क्या गया वफादारी है वो अपने मालिक के प्रति क्या है, बहुत ही काबिल तारीफ़ है या प्रशंसनीय है। A trained horse take part in races and sports. ये ट्रेंड यानी एक प्रशिक्षित घोड़ा जो होता है वह घुड़दौड़, घुड़दौड़ यानी कहा गया horse horses takes part in races and sports. घुड़दौड़ हो या खेलकूद हो उसमें क्या किया जाता है, टेक पार्ट इन यानी भाग लेना, पार्टिसिपेट करना। तो क्या होता है, एक प्रशिक्षित घोड़ा घुड़दौड़ तथा खेलकूद में भाग लेता है। आज के ये वीडियो में आपको ट्रांसलेशन करके बताया और साथ में रीडिंग कर रीडिंग के साथ साथ ट्रांसलेशन करके बताया। अगर लगातार आप मेरी वीडियो को देख रहे हैं तो आपको ये सारी चीज़ों की जानकारी धीरे धीरे होने लगेगी। और ये मैं ये मतलब एक जो English ना जो बच्चे जानता हो, पढ़ना लिखना नहीं आता हो, उन सभी बच्चों के लिए मैं एकदम छोटे छोटे वर्ड्स से स्टार्ट किया हूँ। वो सारे प्लेलिस्ट में लिस्टेड है, वो सारे सारे वीडियो जाके वो वहाँ से देख सकते हैं, सीख सकते हैं। और ये ट्रांसलेशन, ये ये जो English स्पोकन का जो मैंने क्लास स्टार्ट किया है, वो सारे वीडियो आपको कैसा लग रहा है, कहाँ समझ में आ रहा है, नहीं आ रहा है, आप मुझे कमेंट में कैसा लग रहा है वो ज़रूर बता सकते हैं। और कोई वर्ड या कोई ट्रांसलेशन या कोई प्रोनाउंस किसी वर्ड का नहीं आ रहा है तो वो सारे मुझसे कमेंट में ज़रूर पूछ सकते हैं।